आत्मिश्वाश और संगर्ष की कहानी यह कहानी एक आम लड़की राज की जो अपने सपनों की पूर्ती के लिए हर कदम पर मेनत कर रहा था उसका सपना एक दिन बड़ा IAS ओफिसर बनने का था लेकिन जीवन ने उसके सामने बहुत सी चुनोतियां रखी एक दिन उसकी जिनकी में एक बड़ा मोर आया जब उसे एक हास्ते में अपने पैरों को को देना पड़ा इससे उसका सपना तूट गया लेकिन उसने हार नहीं मानी राज ने इस मुश्किल से निमटने के लिए सकारात्मक सोच अपनाई और एक पोट्रेच वीलचेर की मदद से अपने जीवन को कुन है स्तापित करने का प्रयास किया उसने खुद को एक मुकोटा पहना कर सड़कों पर लोगों की मदद करना शुरू किया और उन्हें मुस्कान देने का कारण बना राज की इस निर्मल भावना ने उसे देश पर में पहचान दिलाई और उसे एक सासी आत निर्वर व्यक्ति बना दिया उसने ना सिर्फ अपने कटनाईयों को पार किया बलकि दूसरों को भी सास और आस दिश्वास का संदेश दिया राज ने पुद को हास्स के बावजूद एक प्रिणा सोत्र बना दिया और उसने अपनी कड़ी मेहनत आत्प सम्रफरंग और पौरोष से जीवन को नई दिशा देने का संपल किया आज भे लोगों को यह सिखाता है कि हास्सों के बावजूद हम अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं जब हम मेहनत और आत्मिश्वास से सामना करते हैं इस कहानी का सार है कि कभी-कभी हास्सों हमारे आत्मिश्वास को साफित करने का एक नया रास्ता दिखा देते हैं और आज राज ने उसे समर्थे को पकड़ किया और जो हमें अपनी मंजल की ओर बढ़ाने के लिए आगे बढ़ने में सायक हो सकता है इस कहानी के माध्यम से हमें यह सीखने को मिलता है कि जीवन के हर पत पर हमें अपने सपनों की प्राप्ति के लिए आगे बढ़ना चाहिए और कभी नहीं हार माननी चाहिए